नमस्कार, एक और महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। अगर आप देखेंगे झारखंड सरकार के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल को, झारखंड सीएमओ का या फिर हेमंत सोरेन जी का या फिर आईपीआरडी झारखंड का, तो बड़े ज़ोरों शोरों से देखिए आप यहाँ पर लिखा हुआ है कि Abuaa Awas Yojna जो है वो तीन चरणों में आठ लाख पक्का घर दिया जाएगा और इसको लेकर के कैबिनेट में जो है वो मुहर लग गई है। कैबिनेट में कई सारे फैसले हुए, उसमें से एक फैसला ये भी है कि आठ लाख लोगों को जो है वो आवास दिया जाएगा और इनका नाम, इसका नाम जो है वो Abuaa Awas Yojna रखा गया है। ये झारखंड सरकार अपने स्तर से देगी। आवास निर्माण पर सरकार सोलह हज़ार तीन सौ बीस करोड़ रुपया खर्च करेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे, और इसके ऊपर भी इसी प्रकार का ट्वीट किया गया है। आप देखिए आठ लाख गरीबों को तीन कमरे वाला घर मिलेगा। Abuaa Awas Yojna जो है वो झारखंड सरकार द्वारा चलाया जा गया योजना है। ये प्रधानमंत्री आवास योजना से अलग है, जिसमें आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री आवास योजना में दो कमरा वाला मकान दिया जाता है, इसमें तीन कमरे वाला मकान दिया जाएगा। इसकी राशि कितनी रहेगी प्रति आवास, इसका ये अभी तय नहीं हुआ है। इसको लेकर के जो है वो अभी काम चलेगा, लेकिन कैबिनेट में जो है ये मुहर लग गई है, तो इसीलिए अब ये बिल्कुल तय हो गया है कि अब लोगों को जो है वो आवास मिलेगा झारखंड में। एक जो केंद्र सरकार देगी वो अलग, और साथ में इधर जो है वो Abuaa Awas Yojna के अंतर्गत में भी जो है वो लोगों को मिलेगा। आप अखबारों में भी देख सकते हैं कि हेडलाइंस ही बना हुआ है कि लगभग जो है वो आठ लाख लोगों को जो है वो तीन कमरों वाला घर दिया जाएगा। ये अगर आप एक दो दिनों का भी अखबार देखे होंगे, ये उन उन्नीस अक्टूबर का अखबार है और साथ में ट्विटर हैंडल पर भी आप देख सकते हैं इस प्रकार से काफ़ी सारा प्रचार चल रहा है। तो यानी कहने का मतलब ये है कि अब जो है इस योजना का लाभ जो है वो आपको मिलेगा। और इसका लाभ किसको मिलेगा, देखिए यहाँ लिखा हुआ है, योजना का लाभ कच्चे घरों में रहने वाले परिवार, आवास विहीन निराश्रित परिवार, विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह के परिवार, प्राकृतिक आपदा के शिकार परिवार, कानूनी तौर पर रिहा किए गए बंधुआ मजदूर और वैसे परिवार जिन्हें राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा संचालित Awas Yojna जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण बाबा साहब भीमराव अंबेडकर आवास योजना, बिरसा आवास योजना, इंदिरा आवास योजना आदि आवास का लाभ नहीं दिया गया है, उन्हें मिलेगा। उपयुक्त पात्रता मापदंड के अनुसार से लाभार्थी को अस्थायी प्रतीक्षा सूची ग्राम सभा में तैयार की जाएगी। मतलब इसके अंतर्गत में लाभ कमजोर जो गरीब परिवार हैं उनको दिया जाएगा, एस सी एस टी समुदायों को ज़्यादा मात्रा में दिया जाएगा, खासकर जनजाति समूह को, और जो जो किसी प्राकृतिक आपदा में जिनका घर जो है वो बर्बाद हो जा रहा है या फिर बंधुआ मजदूर हैं, तो वैसे लोगों को जो है वो इसका लाभ दिया जाएगा। और ये तीन चरणों में जो है वो ये होगा, आठ लाख जो घर बनाए जाएंगे वो तीन चरणों में होगा।
जिसमें आप देख सकते हैं प्रथम चरण वित्तीय वर्ष 2023-24 में दो लाख, 2024-25 में तीन लाख पचास हज़ार और 2025-26 में दो लाख पचास हज़ार पक्का मकान का निर्माण कराया जाएगा। सोलह हज़ार तीन सौ बीस करोड़ रुपये इसमें खर्च होंगे। और ये जो Awas Yojna होगा इसके अंतर्गत में तीन कमरों का पक्का मकान होगा, जिसमें एक रसोई घर बनाया जाएगा और दो रहने वाले कमरे होंगे, जिसका क्षेत्रफल इकतीस वर्ग मीटर होगा। योजना अंतर्गत तीन कमरों कमरा सहित स्वच्छ रसोई घर का प्रावधान किया जाएगा। योग्य लाभुक के लिए योजना तहत आवास निर्माण के लिए सहयोग राशि बढ़ाकर दो लाख रुपये का प्रावधान हुआ है। इससे पहले अगर आप देखेंगे तो जो वो योजना था इससे पहले प्रधानमंत्री आवास योजना, उसके अंतर्गत में जो राशि मिलती थी वो एक लाख बीस हज़ार रुपया और कुछ लेबर पेमेंट, मतलब कुल मिलाकर के एक लाख चालीस हज़ार रुपये वर्तमान में भी मिलता था। लेकिन इस योजना में ये जो Abuaa Awas Yojna होगा इसमें दो लाख रुपये आपको मिलेंगे। आ, इसके बारे में अभी पूर्ण रूपेण डिटेल्स नहीं आया है कि इसमें लेबर पेमेंट कितना होगा और साथ में मटेरियल कॉस्ट कितना होगा, ये इसके बारे में अभी डिटेल आना बाकी है। लेकिन Abuaa Awas Yojna में आपको दो लाख रुपये मिलेंगे अपने घर को बनाने को लेकर के, और इसकी मंजूरी जो है वो कैबिनेट से मिल गई है। झारखंड सरकार के कैबिनेट में इस प्रस्ताव पर मुहर लग गया है, तो बहुत जल्द मिलना शुरू हो जाएगा। इसको लेकर के और भी जो अपडेट आती है मैं अपने चैनल पर के माध्यम से आपको ज़रूर दूंगा। धन्यवाद।